नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरन। एक तरफ देश में दूसरे चरण की वोटिंग, तो वहीं दूसरी तरफ आज महागठबंधन के लिए लगा है सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका। जी हां, EVM को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्लीन चिट, नहीं लौटेगा बैलेट पेपर। ये बड़ी बात जो है वो आज सुप्रीम कोर्ट ने EVM वीवीपैट को लेकर जो है वो की है, क्योंकि लगातार जो याचिकाएं EVM वीवीपैट को लेकर सुप्रीम कोर्ट में लगाई गई थी, उन तमाम याचिकाओं को आज सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। देखिए, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले के EVM के जरिए डाले गए vote की वीवी वीवीपैट की पर्चियों के शत प्रतिशत मिलान की मांग को जो है ये बड़ा झटका दिया है। देखिए, लगातार जो है वो विपक्ष lok sabha chunav के दौरान कह रहा था कि EVM में गड़बड़ी की जा रही है। पहले लगातार EVM को लेकर जो है वो अर्जियां लगाई गई, याचिका लगाई गई, जिस पर पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने झटका दिया महागठबंधन और तमाम विपक्षी पार्टियों को। तो आज EVM वीवीपैट को लेकर भी तमाम याचिकाओं को खारिज कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने सभी 100% सत्यापन की याचिकाएं खारिज कर दी हैं। EVM वीवीपैट को लेकर जजों ने यह फैसला सहमति से लिया है। आपके लिए बता दें कि वीवीपैट के साथ EVM के वोटों के 100% सत्यापन की मांग करने वाली याचिकाओं पर यह सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बड़ा झटका दिया गया है और यह बड़ा झटका उन लोगों के लिए है जो लगातार EVM को लेकर सवाल उठा रहे थे। देखिए, जब से Modi सरकार सत्ता में आई है और जनता की तरफ से भरपूर भरोसा जो है वो सरकार के ऊपर जताया गया, लगातार एक बड़े मार्जिन से जो है वो भारतीय जनता पार्टी 2014 2019 में जीती, तब से ही लगातार विपक्ष का ये कहना है कि EVM को हैक कर दिया जा रहा है, EVM के जरिए Modi सरकार जीत रही है। और एक तरफ EVM को लेकर पहले ही झटका दिया था कोर्ट ने और कहा था कि चुनाव जो है वो EVM से ही होंगे, और अब EVM वीवीपैट को लेकर भी तमाम याचिकाओं को खारिज कर दिया गया है। और आज सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे मामले पर फैसला सुनाते हुए बैलेट पेपर की मांग को भी खारिज कर दिया है। यानी कि अब इस सदी में जो है वो बैलेट पेपर की वापसी नहीं होने वाली है। जिस तरीके से लगातार विपक्षी पार्टियां ये कह रही थी कि बैलेट पेपर की वापसी होनी चाहिए, बैलेट पेपर से चुनाव होंगे तो प्रधानमंत्री की सरकार जो है वो नहीं बन पाएगी, जनता का भरोसा नहीं है, EVM को हैक किया जा रहा है। पर वहीं दूसरी तरफ आज साफ जो है वो फिर एक बार कोर्ट की तरफ से कह दिया गया है कि बैलेट पेपर की मांग जो है वो खारिज कर दी गई है, यानी कि बैलेट पेपर पर अब आगे चलकर कभी चुनाव नहीं होंगे। और आज ये सुप्रीम कोर्ट में जो फैसला सुनाया गया है, ये फैसला जस्टिस खन्ना की, संजीव खन्ना की तरफ से सुनाया गया है। दो स्पेशल जजों की ये बेंच थी और देखिए जो पहले जज हैं जस्टिस जस्टिस संजीव खन्ना ने यह तक कहा है कि हमने सभी याचिकाओं को खारिज किया है। लोकतंत्र अपने विभिन्न स्तंभों के बीच संदर्भ और विश्वास पर आधारित है। इस पर कोर्ट का रुख साक्ष्यों पर आधारित रहा है। वहीं जस्टिस दीपांकर दत्ता ने फैसला सुनाते हुए कहा है कि किसी प्रणाली पर आंख मूंद कर संदेह करना सही नहीं है, इसीलिए हमारे अनुसार सार्थक आलोचना की आवश्यकता है, चाहे वह न्यायपालिका हो, विधायिका हो आदि हो। लोकतंत्र का अर्थ सभी स्तंभों के बीच संदर्भ और विश्वास बनाए रखना है। विश्वास और सहयोग की संस्कृति को बढ़ावा देकर हम अपने लोकतंत्र की आवाज को मजबूत कर सकते हैं। और ये आज बड़ी बात जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कही गई है, जो कि फिर एक बार विपक्ष को रुलाने वाली है। एक तरफ देखिए वोटिंग हो रही है, जनता लगातार वोट कर कर आ रही है और आज वोटिंग को लेकर जिस तरीके से आज एक तरफ वोटिंग तो वहीं दूसरी तरफ ये विपक्षी पार्टियों के लिए बड़ा झटका। वहीं सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस खन्ना ने यह तक कहा है कि कोर्ट ने दो निर्देश दिए हैं। पहला निर्देश ये है कि सिंबल लोडिंग प्रक्रिया पूरी होने के बाद सिंबल लोडिंग यूनिट को जो है वो सील कर दिया जाना चाहिए। एस एल वैल्यू को कम से कम पंद्रह यानी कि एस एल यू को यानी कम से कम पंद्रह दिनों की अवधि के लिए संग्रहित किया जाना चाहिए। वहीं क्रम संख्या दो और तीन में से उम्मीदवारों के अनुरोध पर परिणाम घोषित के बाद इंजीनियरों की एक टीम द्वारा माइक्रो कंट्रोलर EVM में जाली जली हुई मेमोरी की जांच की जाएगी। कोर्ट ने यह तक कहा है कि ऐसा अनुरोध परिणाम घोषित होने के सात दिन के भीतर किया जाना चाहिए। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोग को वीवीपैट की गिनती में मशीन की मदद लेने की संभावनाएं तलाशने का सुझाव भी दिया है। दो जजों की पीठ ने वीवीपैट की गिनती पर जो है वो समवर्ती की है, लेकिन अलग-अलग फैसले सुनाए हैं। कोर्ट ने कहा है कि अगर कोई प्रत्याशी वेरिफिकेशन की मांग करता है तो उस स्थिति, उस स्थिति में उससे उसी से जो है वो इसका खर्चा वसूला जाए और अगर EVM में कोई छेड़खानी मिलती है तो उसका खर्चा वापस किया जाएगा। देखिए, EVM को लेकर सवाल उठाने वाली पार्टियों को लेकर ये बड़ी बात जो है वो आज कोर्ट के द्वारा कही गई है कि अगर EVM को लेकर सवाल उठाने वाला व्यक्ति अगर जांच कराने की कहता है तो उसका जो पूरा फैसला है वही यानी कि उसका खर्चा वही जो है वो व्यक्ति उठाएगा। अगर EVM में गलती मिलती है तो उसका खर्चा तभी वापस किया जाएगा और पैंतालीस दिनों तक वीवीपैट की पर्ची जो है वो सुरक्षित रखी जाएगी, उम्मीदवारों के हस्ताक्षर के साथ सुरक्षित रहेगी। कोर्ट ने सिंबल लोडिंग यूनिट सील करने का जो है वो निर्देश भी दे दिया है। देखिए, आज ये पहली बार नहीं है जब इस मामले को लेकर सुनवाई हुई है। इससे पहले भी EVM वीवीपैट को लेकर जो तमाम याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट में लगाई गई थी, उस समय पर भी जो है वो कोर्ट ने तमाम बड़ी बातें कही थी और मामले को सुरक्षित कर लिया था। उस समय पर भी देखिए, अगर हम बात करें, उस समय पर भी प्रदर्शन सुप्रीम कोर्ट ने आयोग को भेजा था नोटिस, और वर्तमान में वीवीपैट वेरिफिकेशन के तहत lok sabha क्षेत्र के प्रत्येक विधानसभा के सिर्फ पांच मतदान केंद्रों के EVM वोटों का वीवीपैट से मिलना किया जाएगा, जिसके चलते इसी महीने सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोग में सिर्फ पांच रैंडम रूप से चयनित EVM और वेरिफिकेशन करने के बाद सभी की गिनती की याचिका पर जो है चुनाव आयोग को नोटिस भेजा था। पहले नोटिस भेजा गया था और उसके बाद फिर एक बार जब आज सवेरे सुनवाई हुई है इस पूरे मामले पर तो याचिकाओं को जो है वो खारिज कर दिया गया है। और इसी के साथ सुप्रीम कोर्ट की दो पीठ यानी कि दो जजों की पीठ ने जो है ये बड़ा फैसला सुनाया है, जो कि महागठबंधन के लिए बड़ा झटका है, क्योंकि लगातार महागठबंधन की तरफ से ही EVM को लेकर सवाल उठाए जा रहे थे। पहले जब EVM को लेकर सहारा नहीं मिला, क्योंकि लगातार ये बात सामने आ रही थी और कहा जा रहा था कहीं ना कहीं जो है राजनीति की राजनीति की जा रही है, EVM को हैक किया जा रहा है, पर आज इन चीजों को लेकर जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा झटका जो है वो दे दिया है दे दिया है विपक्षी पार्टियों को, जो लगातार जो है वो EVM को लेकर सवाल उठा रही थी। और वहीं अगर हम बात करें आज, देखिए आज अगर lok sabha चुनाव की बात करें तो आज दूसरे चरण की देश में जो है वो वोटिंग है और लगातार हर जगह पर जो है वो वोटिंग आपको दिखाई दे रही है। आज तेरह राज्यों की अट्ठाईस अट्ठासी सीटों पर जो है वो वोटिंग है और अब देखना अहम रहेगा कि अब वोटिंग के दौरान तमाम विपक्षी पार्टियों का सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लेकर क्या प्रतिक्रिया जो है वो सामने आती है, क्योंकि यही पार्टियां EVM को लेकर लगातार सवाल उठा रही थी, पर आज EVM पहले EVM को लेकर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से झटका दिया गया और इससे पहले जब चुनावों की डेटों को अनाउंस किया गया था उस समय पर चुनाव आयोग ने खुद कहा था कि अगर आप अगर हैक कर सकते हैं मशीन को तो आप अपने इंजीनियर्स को भेजिए, हमें हैक करके मशीन को जो है वो दिखाइए। और उस समय पर भी चुनाव आयोग की तरफ से कहा गया था कि EVM जो है वो एक सुरक्षित माध्यम है वोटिंग कराने का। बावजूद इसके कई याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट में लगाई गई थी। पहले EVM से EVM की बजाय बैलेट पेपर से चुनाव हो तो अब वीवीपैट को लेकर लगाई गई याचिकाओं को भी खारिज कर दिया है और कोर्ट ने भी कह दी, यानी कि बैलेट पेपर को जो लेकर याचिकाएं लगाई गई थी वहां पर भी सीधी याचिका को जो है वो रद्द कर दिया गया है। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।